हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आप सब लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ये देखिए, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि ये क्या है। और दोस्तों, मैं इसके बारे में पूरी डिटेल से जानकारी दूंगा कि आप किस तरीके से इसको लगाएं और किस तरीके से जो है इसकी देखभाल करें। दोस्तों, आप देखने में इसको प्याज ही सोचेंगे कि ये जो है ऊपर से देखने पर के प्याज है, लेकिन असल में दोस्तों यह जो है ये लहसुन है, जिसे garlic बोलते हैं। और यह जो है इसमें मैंने क्या डाला है, सिर्फ एक ही चीज़ डाली है मैंने, और दूसरा इसमें जो है थोड़ा बहुत खाद का प्रयोग किया गया है, जो कि डीएपी खाद है। जब लगाया था सिर्फ उसी समय जो है इसमें डीएपी खाद के दस दस दाने का प्रयोग किया गया था। उसके बाद इसमें क्या प्रयोग किया गया है उसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों। इसकी मिट्टी देखिए, अब पहली बार इतनी ड्राई मिट्टी हुई है, क्योंकि अब ये पूरी तरीके से पक चुका है। और ये देखिए, इसमें जो ऊपर से देखने से आप जो है इसको कहेंगे कि ये प्याज है, लेकिन असल में ये लहसुन है। और इसको जो है आज हम हार्वेस्ट करेंगे। बहुत जो है इसमें मैंने मेहनत की है इसको तैयार करने में, क्योंकि मिट्टी में तैयार करना आसान है, लेकिन गमले में तैयार करना और वो भी इस तरीके से बहुत ही मेहनत लगती है। और इसको जो है garlic को तैयार करना तो और भी मैं ज़्यादा हार्ड काम है दोस्तों, क्योंकि ये स्पेस कम है और ये जो है साइज़ ज़्यादा होता है इसका, और यानी कि अच्छा साइज़ लेने के लिए इसमें अच्छी खाद देनी पड़ती है। उस सारे मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। अब जो है दोस्तों इसमें पानी डाला है और अब इसको जो है हार्वेस्ट करेंगे। जो हमने इसमें डाला है दोस्तों वो है सिर्फ लिक्विड फर्टिलाइज़र, जो काउ डंग का लिक्विड फर्टिलाइज़र होता है वही हमने इसमें डाला है। इसके अलावा और कुछ भी हमने इसमें नहीं दिया। डाला कितने, हर पंद्रह दिन बाद जो है एक गिलास में और एक लीटर पानी के साथ, यानी पानी जितना इसको चाहिए उतना, और एक लीटर में जो है डाल के मैंने इसको दिया है हर पंद्रह दिन बाद। इस चीज़ का मैंने अब इसकी रूट इतनी हार्ड हो चुकी है नीचे, अब ये जो है हमें एक खुरपे का प्रयोग करना पड़ेगा, जिससे कि जो है ये इसकी हाइट भी काफ़ी हो चुकी है। वैसे तो आप जो है ये टूटने का ख़तरा है, क्योंकि ज़्यादा पक चुका है। पहले थोड़े दो चार दिन पहले उखाड़ लेते तो ज़्यादा सही था। अब जो है हम इसमें जो है खुरपे का प्रयोग करते हैं, और उसमें से मैं आपको हार्वेस्ट करके दिखाऊंगा दोस्तों कि क्या जो है हमारा आ, निकल के आया है सामने। दोस्तों ये देखिए, ये अब जो है पूरी तरीके से ड्राई हो चुका है। हमने पानी डाला था और अब जो है हम इसको खुरपे से हार्वेस्ट करेंगे। दोस्तों, अब आप भी इस तरीके से यदि मैंने देखा है कि काउ डंग का जो लिक्विड फर्टिलाइज़र होता है वह डालेंगे तो वह ज़्यादा कामयाब है और चीज़ों के मुकाबले। इस तरीके से देखिए, ये थोड़ी थोड़ी जो उसमें बिना छाने में खाद आ जाती थी वह भी मैंने इसमें ही डाल दी, जो कि इसमें ही कंपोस्ट होती रही और बहुत अधिक मात्रा में ये इसमें इकट्ठी होगी, जिसके वजह से दोस्तों अब मैं इनको उखाड़ के आपको दिखाऊंगा कि किस प्रकार से जो है हमारा, ये देखिए बिल्कुल जो है बहुत ही शानदार, ओ my God, ये देखिए बहुत ही शानदार तरीके से और अच्छा जो है एक garlic हमारे सामने जो हार्वेस्ट हम कर रहे हैं। इसको देखिए साइज़ कितना बड़ा बन के सामने आया है। ये देखिए पूरे हाथ में मेरे जो है ये नहीं आ रहा। और इसका दोस्तों सबसे बड़ा कारण मैंने जो देखा है वो यही है कि ये जो है जो होता है ऑर्गेनिक में, ऑर्गेनिक का प्रयोग करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। किसी भी चीज़ के लिए मैं कई चीज़ों में प्रयोग कर चुका हूँ और उसमें जो है यही सामने आया है। ये देखिए दोस्तों, इसमें भी जो है बहुत ही ज़्यादा बहुत ही सुंदर जो है हमारे सामने एक बड़ा साइज़ का garlic लहसुन हमारे सामने उभर कर सामने आया है उखाड़ने पर देखने से। लेकिन दोस्तों ज़्यादा समय, थोड़ा अधिक समय हो गया मेरे को, इसको लेट कर दिया मैंने, इसलिए जो है थोड़ी दिक्कत आई है, क्योंकि मेरे को लग रहा है कि अब ये ख़राब होने जा रहा था इसके अंदर ही। ये थोड़े दस दिन पहले इसको उखाड़ना चाहिए था, हार्वेस्ट करना चाहिए था। आप भी देख सकते हैं मेरे एक मुट्ठी में जो है इसका जो है आ नहीं रहा, तो इससे ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं यह साइज़ कितना बड़ा है। देखिए दोस्तों इतना बड़ा साइज और देखिए कितना जो है सुंदर भी है देखने में।
और।
देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में, कितना बढ़िया जो है इस पे कलर आया है। और देखिए सूखने के बाद भी जो है इसका कितना अच्छा जो है। दोस्तों वीडियो को शेयर ज़रूर करते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.